ताव तो अवरिबन आप अविसेग गुपता सब्एक psychology में स्वागत था आज कि लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे एर श्टेंडर् इस सैकल करने वाला प्रिवेस लेक्चर की बात किया जाए तो प्रिवेस लेक्चर में ने क्या की था सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगा है नियुक्त इसाइक प्रॉसीजर देखेंगे थे एंड अगल करने वाला है तो देखो आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है नुमिकल बेज़ डॉन एर इस्टेंडर डीजल साइकल ठीक है तो फर्स फॉल मैं क्या बोलूँगा आप लोग को जो इन्पोर्टेंट पॉइंट है डीजल साइकल का जो आउटकम मिल है उसको मैं लिखने वाला हूं उसके बाद क्या होगा उसके बेसिस में मैं हम लोग क्या करेंगे घॉमिकल सौल बेंगे चल्ए पया क्या क्यों प्रोसिजर है एर स्टेंडर एर स्टेंडर डीजल साइकल, ओकेक एलिक अपना एर एर स्टेंडर इंपॉर्टेंट पॉंट आपको नोन रहेगा प्रोसिजर रहेंगे तो हम लोग इजली पॉस्चन को लगा सकते है ठीक है तो देखिए फर्स्ट पॉइंट में बात करेंगा फर्स्ट पॉइंट हमेसा यह बात करता हूं कि आपको एयर इस्टेंडर आर्टो सैकल हो यह फिर डीजल सैकल हो उसका पीवी एंड टीएज डागराम क्लियर होना चाहिए ठीक है तो हम यहां पर पीवी एंड टीएज डागराम ड्रॉ करने वाले हैं ओके देखिए पीवी एंटी एंट डाग्राम में ड्रॉ करने वाला हूँ यह होगे आपका पीवी डाग्राम यह जो है आपका पीवी एंटी एस डाग्राम ओके देखिए देखिए वन तू थ्री एंट फोर प्रोसेस वन तू तू क्या था आपका प्रोसेस वन तू तू हमारा था आपका प्रोसेस गॉपरोसेस गॉप ऑन तू तू क्या था आपका आईसंट्रोपी क्मपरेशन पहले आप लोग को यह बता था पा है डीजल साकल पर यह देखें पहले नंबर प्रोसेस क्या है एक था आपका इंपोर्टेंट पॉइंट फर फर्स्ट पॉइंट था टू कि रिवल सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस एडियाबेटिक प्रोसेस ओके यह हो गया आपका एडियाबेटिक प्रोसेस नेश्ट वन आपका था वन रिवल्सिबल रिवल्सिबल आईसो बारिक आईसो बारिक प्रोसेस ओके और नेश्ट प्रोसेस था आपका वन रिवल्सिबल रिवल्सिबल आईसो कोरिक आईसो कोरिक प्रोसेस ओके अब प्रोसेस क्या क्या था आपका जैसे की रिवीघा एक्रोसेश का मेनिंग क्या होगा आइसा अंद्रॉकिक फोर्मती ईसके लिए इसके लिए फॉर्मला आपने पार क्या है क्या था वद्यों टूब dużo की पावर गामा-1-1 एकॉल की फावर गामा-1 and iso Coric structures a volume will be constant हम या पर प्रोसेश दग लेते हैं 122 process क्या था i ceint propagation isontropic compression iso and two to three क्या था अब का two to three constant constant pressure constant pressure heat addition constant pressure heat addition and third 3 to 4 ये क्या थापका isentropic isentropic expansion isentropic expansion and next one 4 to 1 that is a constant volume constant volume heat rejection constant volume heat rejection ओके ये प्रोसेस के according हम लोग डियाग्राम ड्राव करेंगे 1 to 2 isentropic compression तो पीवी डियाग्राम में 1 to 2 isentropic expression लाँ क्या होगा उस केस में आपका pressure increase होगा temperature increase होगा and volume decrease होगा similar to यहाँ पर हमने क्या किया WC work compression work किये ठीक है 2 to 3 2 to 3 में क्या होता है आपका constant pressure heat addition constant pressure heat addition यहाँ पर P is equal to constant है P is equal to constant है and 3 to 4 जब constant pressure heat addition करेंगे तो temperature क्या होगा increase होगा and volume क्या होगा आपका increase होगा clear that next क्या है आपका 3 to 4 3 to 4 मैंने क्या लिखा है आपका isentropic expansion expansion के क्या होगा work producing होगा and आपका volume increase होगा pressure and temperature क्या होगा आपका decrease होगा चलो ठीक है 3 to 4 आगे आपका W E clear and 4 to 1 क्या है आपके लिए digital cycle पर 4 to 1 constant volume heat rejection process क्या है आपका constant volume heat rejection process यहाँ पर देखिए आप Q rejection clear that means V is equal to constant similar to अगर हम देखें आपस पीएज डियाग्राम की बात करते हैं तो तीएज डियाग्राम कैसे बनेगा आपका देखिए आपस पीएज डियाग्राम कैसे बनने वाला है आपका this one आप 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 1223 and 4 ओके यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं यह जो प्रोसेस था आपका क्या था पीवी रेश्ट पावार गामा इस उकल टू कॉंस्टेंट अब यहाँ पर देखिए तो क्या हो जाएगा आपका फॉंस्टेंट वॉल्म लाइन इस वाइज वॉल्म लाइन उपर बनेगा एंड कॉंस्टेंट प्रेस लाइन क्या होगा उससे जश्ट नीचे बनेगा है क्लियर डैट यहाँ पर हमने क्या किया क्यूं एडिसट एंड त्री तू फॉर्ड की बात करते हैं तो क्या ओरता है आपका थी तू फॉर आइसान्ट्रोपिक expansion that means entropy will be constant and work producing and work producing expansion more clear that okay four to one क्या आपका constant volume constant volume heat reaction constant volume heat rejection यह basic basic PV and TH diagram आपको आना चाहिए इसी के according आपका question solve होने वाला है clear that ठीक है अब second point की बात करता हूं point number two point number two क्या है आपका हम यूज करेंगे आपकर compression ratio क्या करेंगे compression ratio कि से denote करते हैं अपन compression ratio को हम लोग denote करते हैं RC और RC जीकोल होगा V1 upon V2 maximum volume upon minimum volume for process compression isentropic compression इसके बाद हमने देखे थे हम देखे थे cut-off ratio क्या देखे थे cut-off ratio क्या था आपका इसको हम denote कर रहे थे रो से किसे denote कर रहे थे आप रो से इसको RC clear नॉमिंक्लेचर बहुत important है आपको different different बूप में different different नॉमिंक्लेचर मिलने वाल है तो हम जो यूज कर रहे है इसके according चलिए आप लोगो दिक्कत नहीं होगा ठीक है ठीक है क्या हो जागा maximum वालूम 322 थर्ड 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 था आपका expansion ratio expansion ratio ठीक है expansion ratio क्या होगा expansion ratio होता है r e से represent करते किसे represent करेंगे r e और r e is equal to क्या मिला था आपको v4 upon v3 v4 upon v3 and v4 is equal to क्या होता आपका v1 और relationship between यह भी लिख सकते v1 upon v3 and relationship between compression ratio cut-off ratio and expansion ratio क्या find out किये थे हम हम find out किये r c is equal to row into r e r c is equal to row into r e okay then next point number third point number third की बात किये करेंगे point number third क्या thermal efficiency of the diesel cycle that means यह हो जाएगा आपका diesel cycle का efficiency का formula क्या निकाले के निकाले के वन देखो इसको याद करने का trick यह है कि आपको आट्रो सेकल का efficiency याद होना चाहिए तो आट्रो सेकल की याद होता है क्या होता है यह diesel cycle का efficiency का formula है आपको अगर cut off ratio compressor ratio अगर known है तो हम क्या कर सकते इस formula के according diesel cycle की efficiency का find out कर सकते ठीक है यहां तक clear हुआ next हाँ इस condition में एक चीज़ और बताने वाला था मैं वह चीज़ यह है अगर देखो रो की वेलू क्या होता है रमेसा greater than one whoo तो यह जो फैक्टर दिख रहे है यह क्या होगा रो की पावर गामा मैनस one upon gamma rho minus one always greater than one always greater than one तो यह जो पोर्शन इंक्रिज्जर्ड हुआ एपोर्शन क्या हुआ इंक्रिज्ड हुआ तो आपका diesel cycle के efficiency for और सेम डीजल साथल की एफिशेंसी इस लेस्ट देन आटो स्यक्ल की एफिशेंसी फॉर। कंप्रेशन रेश्यों विल भी कॉंस्टेंट कंडिशन देखिए कंडिशन यह है आपका रो की वेलू क्या होगा इंक्रीज रहेगा वन से गेटर देन होगा थी फैक्टर क्या हो जागा आपका वन से गेटर देन हो ठीक है और सी हमने यहां पस फोर्ड बात करता हूं मैं वर परकने तो वरकने प्रोसेस फोले क्या होता है है पॉजिटिव वंग मारेनस निगेटीं और पॉजिटिव विंकेश में मिला था इसकें इसवी वेलू जब प्रेशारश होता है लोग सिस्टम के लिए तो आप बन कि फॉन्वुला डिराव करते हैं तो आपको यह आपन मिलता है P2 या P3 जैसे भी आप लिख सकते हैं V3 माइनस V2 टीक है and expansion ratio क्या मिला था P3 V3 माइनस P4 V4 अपन गामा माइनस 1 माइनस ओफ माइनस ओफ आपका क्या हो जाएगा यह P2 V2 माइनस P1 V1 रिष्ट पावर गामा माइनस 1 यह आपका W net की value नहीं कर लिए ठीक है और mean effective pressure क्या होगा mean effective pressure देखिए mean effective pressure का diet formula मैंने derive किया था diet formula क्या derive किया था हम लोग P1 RC रिष्ट पावर गामा गामा इंटू RAW माइनस 1 माइनस ओप RC1 माइनस गामा इंटू रो रिष्ट पावर गामा माइनस 1 अपॉन गामा माइनस 1 इन्टू आर्टी मैनस 1 ठीक है अगर यह formula याद नहीं रहता तो हम क्या कर सकते थे यह आपस W net आप find out किये अपान क्या कर सकते हैं swept volume यह formula swept volume थीक है तो swept volume यह हुआ तो हम इसको और क्या लिख सकते हैं W net अपान V1-V-2 यह basic आपको known होना चाहिए यह basic जो basic point important points है आपको known होगा तो basic हम लोग इस डीजल सेकल का निमिकल सौल करते है इत्ता आपको याद होना चीज़ और कंडिशन यह के लिए क्या पता है आपको यह क्या पता है यह का प्रोपर्टी सीपी इकल टू 1.005 एड़ cv is equal to 0.718 and r is equal to air के लिए 0.287 and gamma is equal to 1.4 ठीक है यह तीनों का यूनिट क्या होता है हम निमिकल सौल करेंगे क्लियर डैट क्या कि पॉइंट मिला आप लोग को समझ आ गया ठीक है चलो स्टाइट करते हैं फिर देखते है अपन निमिकल कि निमिकल बेज डान एयर इस्टेंडर डीजल सय का को कॉष्चन से हमको समझ आगा की को इस टेया क्या है ठीक अब दिया है और इस्टेंडर डीजल से का को कॉष्चन मिल रहा है diesel cycle का question में रहा है clear that diesel cycle का question में रहा compression ratio of 16 that means क्या हो जागा rc की value मिल गई compression ratio compression ratio क्या है 16 ठीक है at the beginning of isentropic compression beginning of isentropic compression the temperature is 15 degree celsius and pressure is 0.1 मेगा पास का beginning of compression किस पॉइंट की बात करें पॉइंट नमबर वन वन से हम क्या करते है compressed start करते compression process start करते है उस condition के लिए आपको दिया हुआ that means यह क्या क्या लागा आपका T1 और यह pressure क्या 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 लागा आपका pressure क्या लागा P1 यहां तक clear है अब क्या लिखा हुआ है heat is added until the temperature at the end of constant pressure is 1480 degree celsius अब क्याने का मतलब यह देखे क्या दिया है आपको heat is added until the temperature at the end of constant pressure आप compress कब तक करेंगे point number two तक वहां पर क्या रहाएगा constant pressure रहेगा तो एक किसके constant pressure that means एक किस पॉइंट की बात करें हम लो final point point number three एक किसकी बात कर रहा है point number three की बात कर रहा ठीक है point number three की बात कर रहा है ठीक है क्या मिला आपको heat is added until the temperature at the end of and of constant pressure process तो end of constant pressure process क्या होगा heat addition कब होता है आपका two two three तो यह point number क्या मिला थी three मिला ठीक clear that then calculate first first of all आपको calculate करना है the cut-off ratio अच्छा यह off ratio लिखा हूं यह क्या होगा आपका cut-off ratio ठीक है cut-off ratio क्या होता है रो किसे डिनोट करते है अपन रो से तो फ़स्ट अपने को क्या फाइंड आट करना है cut-off ratio second the heat is supplied per kg of air that means q added that means q added kya find out करना अपने को q added next the cycle efficiency that means result cycle efficiency की value find out करने last year where the mean effective pressure the mean effective pressure that is p.m. clear आपको क्या दिया है air standard diesel cycle का question में आपको दिया हुआ है condition number one का pressure and temperature condition number three का आपको temperature दिया हुआ and compression ratio दिया हुआ है clear that उसके बाद आपको find out करना है first find out करना आपको cut-off ratio that means row किसे denote करते हैं पर रो उसके बाद आपको thermal efficiency find out करनी है then after mean effect to pressure find out चलो start करें फिर चलो होके start करते हैं हम यहां given देखते हैं क्या के दिया है given that air standard air standard diesel cycle क्या question में air standard diesel cycle तो first of all first rule मेरा यह है कि आपको जब और इयर, standard diesel cycle दिया है तो first of all हम क्या करेंगे हम करने वाले यही है कि हम पीवें ही डागराम फोर्स्ट एही है कि हम पीवें हो करेंगे कि that is a PV and TS process 1 to 2 process 1 to 2 क्या आपका isentropic compression तो this one is isentropic compression point number 1 and point number 2 next 2 to 3 constant pressure heat addition तो देख लिजिए आपका constant pressure heat addition हो जाएगा यह होगा heat added यह होगा WC constant pressure हो गया point number 3 3 to 4 क्या आपका 3 to 4 isentropic expansion okay isentropic expansion that means यहां निकलेगा आपका W E okay 4 to 1 क्या आपका constant constant volume heat rejection यह आपका diagram बने यह कौन सब प्रोसेस हुआ पी वी रेस्ट पावर गामा is equal to constant PV रेस्ट पावर गामा is equal to constant and that is a V is equal to constant and P is equal to constant okay next TH diagram बनाएंगे अपन तो TH diagram कैसे बनेगा आपका यह आपका TH diagram यह क्या आता है P is equal to constant and V is equal to constant 1 to 2 3 and 4 यहां हमने क्या दिया compression work यहां हम को मिला expansion work यहां हमको heat addition की बात करते हैं यहां पर heat rejection की बात करते हैं ठीक है यहां तक clear हुआ तो यह basic जो है आपको यह draw करना है ओके और question में क्या दिया है देख लेते हैं पस question में आपको क्या क्या दिया है देखो आपको compression ratio दिया है पॉइंट नबर वन का 15 degree Celsius पॉइंट वन मेगा पास्कल पॉइंट वन मेगा पास्कल तो गीवन हम लिख सकते हैं आपर rc is equal to 16 and p1 is equal to 0.1 मेगा पास्कल तो क्या मिलेगा आपको 100 किलो पास्कल और मेगा का celsius देखिये 15 degree celsius इसको convert कर दीजिए आप प्लस 273 हम convert करेंगे तो क्या मिलेगा यहां पास 288 288 Kelvin 288 Kelvin ओके और क्या दिया है अब यह point क्या है पॉइंट किया था मैं point number 3 t3 की value दिया t3 की value क्या 1480 1480 ठीक है तो t3 हमें मिला 1480 degree celsius इसको convert कीजिए 1480 plus 273 जब solve करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा solve करते हैं हापास 1480 plus 273 आपको value आ गई 1753 171 753 Kelvin और देखिए भाई question में और क्या दिया है question में और कुछ data दिया है क्या नहीं दिया है समझ आ गया question में कोई data नहीं दिया है आपको सब से पहले cut off ratio निकालना है रो की value चलो start करते हैं है देखिया हूँ ठीक है तो first of all क्या find out करना है अपने को cut off ratio क्या find out करना है cut off ratio अब मेरे को आप बताईए cut off ratio को formula क्या था तो cut off ratio हमें मिला था V3 upon V2 क्या मिला था आपको V3 upon V2 अब ना V3 पता है ना V2 पता है तो point number 3 के लिए आपको known है temperature और point number 1 तो 1 से 2 जाहिए 2 के बाद 3 जाहिए तो आप तो value find out हो जाए है clear हम तो point number 1 से जाते है point number 1 आपको यहाँ पर दिया है P1 is equal to 100 kilo Pascal and T1 is equal to केल्विन 288 Kelvin और RC की value क्या दिया है RC की value आपको दिया है 16 और कुछ दिया हुआ है क्या पर kg में निकालते हैं तो यहां से हम RC अपने को known है अपने को V2 निकालना है हमें क्या निकालना है या फिर टी टू निकाल लिए टी टू निकालो गए तो यहां पर प्रोसेस से निकाल जाएगा तो इस पॉइंट प्रोसे ऑसे से निकाल सकते हैं एए गोर्ड लिए टी अटी टी टीएट टी अटी ए-टीए-टी ऑर टी टी-ई-टी-टी-टी-टी-टी-टी-टी-टी-टी-टी-डए-डी-टी-टी-टी-ट- spotted प्रिजर किता दिया है 100 अब सॉल करते हैं ठीक है जिए सॉल करने पर 0.287 multiplication of 288 upon 100 हम सॉल करने के बार हमारे पास आया value 0.8265 0.820 0.8265 meter cube per kg ओके यह हमको यहां मिल गया v1 अब इस v1 की यहां put up कीजिए और v2 find out कीजिए तो देखिए तो v2 is equal to मैं क्या लिख सकता हूं v1 upon rc और v1 कितना निकल है आपका 0.8265 upon rc क्या है 16 तो आप यहां पर divide कर लिजिए divide by 16 दिवाइड बाइ 16 ओके तो आपको v2 की value मिली 0.2 is equal to 0.0505166 meter cube per kg ठीक है अब value है आप put up कीजिए आप रो की value क्या हो जागा वी 3 की value है आपकी पास v3 अच्छा भी तक हमारे पास v2 की value निकली हुए अब v2 अब v2 से v3 निकालना है क्या निकालना आपको v2 से v3 तो process process 223 देखें जिस point जिस point को आपको find out करना है जिस point की value find out करना है उस process को आप follow किजिए मैं यहाँ पर कर सकता हूं और 3 से 4 भी फालो कर सकते हैं ठीक है तो तू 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 त्री क्या होता है प्रेशर विल भी constant तो constant pressure heat addition क्या होगा constant pressure heat addition ओके तो constant pressure heat addition में पीवी इकोल टू एमार्टी लगाईए तो आपको यहां मिलने वाला है वी टू अपॉन वी थ्री इस इकोल टू टू अपॉन टू अब बताईए मेरे को आपको अपको वी थी वाइप व्य थी आपको क्या find out करना है वी थी वाई वी इसको और दिगा सब्सक्तू? सब्सक्तित अपकर वद को सब्सक्ति किजदाए तो हम देखते हैं वाद में आपका काम सकते हैं V1 V2 कोई दिक्कत नहीं है आप यहां से sort-cut निकाल सकते हैं । तो प्रोसेस 122 वो से 122 क्या है isentropic compression और isentropic compression डैट मेंज आपके पास एक formula है T2 by T1 is equal to P2 upon P1 rest power gamma minus 1 upon gamma is equal to V1 upon V2 rest power gamma minus 1 and इसको हम क्या लिख सकते हैं RC rest power gamma minus 1 RC rest power gamma minus 1 अब यहां से आप T2 की value find out कर सकते हैं because RC की value known है and T1 की value भी known है तो हम यहां से निकालेंगे T2 क्या निकालेंगे T2 is equal to T1 T2 is equal to T1 RC rest power क्यों जागा? RC rest power gamma minus 1 तो T1 की value क्या है? 288 288 into RC क्या आपका? 16 rest power 1.4 minus 1 solve कीजे तो 288 into 16 rest power 1.4 minus 1 that means 0.4 is equal to आपके पास आया है 873.05 873.05 तो T2 की value आगई आपके पास 873.05 Kelvin 05 Kelvin ठीक है? 05 Kelvin ओके? अब इस point को जब हमें T3 की value known है और T2 की value known है तो हम वहां से क्या find out कर सकते है? cut-off ratio ठीक है? तो T2 की value क्या है? देखे आप T3 की value क्या है? T3 की value आपके पास है 1753 1753 देखे 1753 upon 873.05 solve कर लिजे इसको solve करने पर क्या आगा? 1753 divide by 873.05 ओके? तो देखे आपको answer मिले आपास 0.007 2.007 2.007 that means row की value हम हमें find out हो गई है 2.007 2.007 यहां हम लिख सकते हैं T3 upon T2 2.007 परस्ट आंसर आपका यहां 100 लोगे हैं आपको कुछ यूनिट होगा क्या नहीं होगा विकाद यह देशी होगा है ठीक है वालूम का रेशियो तो नेश्ट अब नेश्ट में हम लोग क्या देखने वाले हैं ।ाव नेश्ट आपको find out करना है है नेश्ट हमें find out करना है देखिए अजिव आपके पास नेश निकालना है दा हीट सप्लाई पर के Jesus ऑन यर्च क्या find OUT करना है yolk रसाप्लाईल निकालना डेक है हीट सप्लाई तो देखिए नेस्ट पॉइंट नेस्ट पॉइंट आपका हीट सप्लाई क्या फाइंड आउट करना है आपको हीट सप्लाई तो पॉइंट नॉम्बर टू हमें फाइंड आउट करना हीट सप्लाई हीट सप्लाई हीट सप्लाई पर kg अधसे पीड़िक फिप साफ्लाई पर एट में में अओग आपके पास जो दीत जागराम है यहां से हम प्रोसेस में आ सकते हैं ओ यह लुज हूँ हमें heat supply क्या हो रहा है two to three process क्या हो रहा है आपका two to three AT a constant pressure two to three AT a constant pressure clear that तो देखिए यहाँ पर क्या लिख सकते हैं heat supply process two to three at constant प्रेसर कॉस्टन प्रेसर हिट अदिसां कंटक्रेशर एडिसां कंट्रेशर हीरड़ wouldn't जाका फिर एम सीपी डेल्टी और मासे उगल टू बन कई एड़ी दैट मेंस सीपी लुप सेट यह तो टी त्री माइनस दीटू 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 ओके और सीपी की वैलु किया बन पॉंट 005 और टी टीटिटी वैलु किया वन सेवन T3 की वेलू किया? 1753 1753 minus of T2 की वेलू हमने find out किये है 873.05 873 873.05 को आप इस formula से direct Q added की वेलू निकाल सकते हैं क्या वेलू आ गई? 1.005 into 1753 minus of 873.05 is equal to आपको वेलू मिली 884.34 884.34 Q added हमें मिल गए आपास 884.349 किलो जूल पर केजी किलो जूल पर केजी यह हो गया आपका second answer क्या हो गया? second answer थर्ड देखते हैं थर्ड क्या पुछा जा रहा है? thermal efficiency ठीक है? तो देखे thermal efficiency मतलब cycle efficiency दिया हुआ है point number third cycle efficiency तो diesel cycle की efficiency का formula क्या है? बताइए एक है एक है diesel cycle की efficiency का formula होता है आपका simple w net upon its supply and one minus q rejected upon q added ठीक है? यहां तक लियर हुआ? और डारेट अगर आपको याद है आप यहां पर फिर क्या निकालेंगे? डबलो नेट की वेल्यू निकालेंगे यहां फिर क्यू रिजेक्टेट निकालिए आप डायेट फर्मुला उटप कर सकते हैं पहले हम हम लिखते है रटो साइकल की आपवार इंतुव रो रिष्ट कावर गामा माइनस वन अपाउर ओर रिष्च्पावर गामा माइनस वन अपाउन और क्या लीख सकता हो यहां पस गामा इंन्तू रो माइनसमा hurts नोन है ठीक है? तो 1-1 upon 16 rest power 1.1.1.4 minus of 1 into रो की बेलु कितनी मिली है हमको रो की बेलु मिली हुए 2.007 2.007 rest power 1.4 minus 1 divided by 1.4 and 2.007 minus of 1 अब इसको हम direct solve कर सकते हैं ठीक है solve करते हैं 1 minus of 1 minus of 1 इसको रहां लिख सकते हैं 2.007 rest power 1.4 then minus of 1 divided by 16 rest power क्या लिख सकते हो 0.4 लिख सकते हैं ठीक है into 1.4 लिख सकते हैं into 2.007 minus 1 2.007 minus 1 solve करने से आपके पास efficiency की value आई है 0.6134 that means 61.34 percent यह डीजल साइकल की efficiency का formula है क्या है डीजल साइकल की efficiency का formula आप पूटप करके आंसा या फिर अब क्या होता है कई बच्चों को देखा जाए यह formula जल्दी याद नहीं होता ठीक है तो याद नहीं होता तो उसके लिए basic concept क्या है आप यह formula लगा लिए 1 minus qr upon q edit हमने आपस q edit न यहां से हम qr निकालते हैं चलो ठीक है qr से भी निकाल के देख लें heat rejection heat rejected at constant volume जाथा heat rejection at constant volume for diesel cycle यह था अपना formula तो हम क्या लिख सकते हैं qr is equal to per kg में निकालना है तो constant volume है न तो cv t4 minus t1 because process के आप 4 to 1 अब आपको यहां पर t4 की value find out करनी होगी क्या करनी होगी अपने को t4 की value find out करनी होगी ठीक है चलो देखते है t4 कैसे निकाल सकते है तो process 3 to 4 जाहिए आप कहा जाएंगे process process 3 to 4 3 to 4 process क्या है diagram में आप जब देखेंगे 3 to 4 की बात करता हूं तो उस condition में आपको मिलेगा isentropic expansion process क्या मिलेगा isentropic expansion that means entropy will be constant और formula मेरे पास है standard t3 upon t4 is equal to p3 upon p4 power gamma minus 1 upon gamma is equal to v4 by v1 gamma minus 1 या फिर इसकों क्या लिखते है आरी गामा माइनस 1 आरी क्या है expansion ratio है ठीक है expansion ratio है अब मेरों के यह बताईए जब आरी की value no नहीं क्या नहीं तो आरी और आरसी और cut-off ratio में हमको relation पता है rc is equal to क्या पता है रो इंटू आरी तो इंटू आरी तो यहां से हम आरी निकाल लेते हैं तो आरी is equal to क्या होगा rc upon रो और rc की value 16 और रो की value 2.001 2.001 तो यहां से हम आरी की value निकाल सकते हैं तो आरी की value देखें 16 upon 2.007 आपको value is 7.97 7.97 7.97 यह आपकी आरी की value अब यहां से देखिए हमको क्या निकालना है टी 4 निकालना है ठीक है टी 3 नोन है आरी भी निकाल चुके है अपनलो तो यहां से टी 4 is equal to क्या मिल जाएगा आपको टी 3 अपान आरी देख्ट पावर गामा माइनस पॉन दें टी 3 की value क्या है टी 3 की value हमारे पास है 1 753 क्या है 1 753 ठीक 1 753 अपन आरी आरी की value हमने निकाले यहां पार 7.97 रेस्ट पावर 1.4 माइनस 1 1.4 माइनस 4 सौल कर लिजी इसको तो 1 753 अपन 7.97 रेस्ट पावर 0.4 हम सौल करने पर हम हमको मिला है आपास टी 4 की value टी 4 की value गया 7 6 4.18 तो टी 4 is equal to 7 6 4.18 Kelvin टी 4 मिल गया आपको तो दैन अब फाइनली हम क्या निकाल लेंगे आपास cv cv की value 0.718 और T4 क्या है 7 64.18 और T1 की value आपको portion में और रेड़ी दिया हुआ है किता दिया है 288 15 degree Celsius 288 अब इसको solve कर लेते हैं तो 0.718 इंटू 7 0.718 इंटू 764.18 माइनस ऑफ 288 माइनस ऑफ 288 तो आपको value जो मिली है यहां पास 341.9 क्या find out हुआ आपका क्यों रिजेक्टेड वैलू मिल यहां पस मेरे को Q rejected is equal to 341.9 और यूनिट क्या हो जागा 341.9 किलो जूल पर केजी किलो जूल पर केजी अब इसके थ्रू हम लोग क्या करेंगे थर्मल एपिस्टेंसी की वैलू find out कर सकते है थर्मल एपिस्टेंसी क्या आपके पास 341.9 and q added की value हमने find out की थी q added क्या मिला था आपको 884 884.34 884.34 884.34 सौल कर लिजे इसको तो सौल करने पर हमारा क्या आगा सेम अंसर आने वाला है ठीक है 341.9 डिवाइड बाइ 884.34 ठीक है तो सौल करने पर मेरे को value यहां पर मिली 0.6133 क्या मिला आपको 0.6133 एक्जेक्ट वैलू निकलेगी सेम दोनों के value सेम आयागा ठीक है यहां पर भी क्या मिला आपको थर्मल इपिसेंजी 61.34 क्या 61.34 यहां पर भी क्या मिली आपको 61.34 परसेंट 61.34 परसेंट क्लियर आप दोनों अप्रोच से आपको लोग क्या कर सकते हैं थर्मल इपिसेंजी की value आप क्या दिया हुआ है तम मीन इफेक्टिव प्रेसर अब जो इत्ता पराव फॉर्मला है उसको आप बेसिकली याद नहीं कर पाते हैं जो याद कल लिया उसके लिए बेस्ट है अगर नहीं किया तो इसके लिए हम लोग बेसिक इस्टेंडर कंडिशन जो टेवर डेफिन मीन इफेक्टिव प्रेसर मीन इफेक्टिव प्रेसर अध मेंस प्म तो प्म इस उकल तो अपने को नोन है डूने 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 ड सब्सवत व स्थिएलब हएगा हागा हेगा एंटू एड़ेंड नहीं क्या होता है सब्सक्राइब करते हैं इसको कहते हैं बाइट के लोग की करना है अपने को निकालना तो पहले क्या करेंगे 84.3 something ऐसे कुछ आया था ठीक है देख लिए दे 884.34 884.34 तो यहां से आप find out कर लिजिए क्या W net की value 0.6133 multiplication of 884.34 तो आपको मिला 542.36 5 42.36 यह हो गया किलो जूल पर केजी and V1 minus V2 तो V1 minus V2 हमने क्या निकाला है यहां से देख लेते हैं V1 minus V2 की value यहां से है देखें V1 किता है आपका हमने find out क्या है 0.8265 minus V2 क्या आपके पास 0.05166 0.05166 ठीक है तो देखें यहां पर क्या हो जाएगा आपका V1 minus V2 that means V1 क्या था 0.8265 minus of 0.05166 is equal to solve करने पर हमें यहां पास swept value मिला 0.77484 0.77484 ठीक है meter cube पर kg में निकाले थे हैं करा रहा रहा है तो डावलो Vs की value हमको यहां से क्या find out किये 0.7784 अब put up कर लिजिए डावलो नेट की value यह आपके पास 542.36 अपान सब ट्वालूम में निकाला है 0.77 0.77484 0.77484 अपास 542.36 अपान 0.77484 आपको मिला 699.96 699.96 यह हो गया आपका प्रेशर किलो पासकर किलो पासकर तो देखिए देखिए कैसे स्वाल किया मैंने को किस किसके कोडिंग है जो कोशन पूछा है उससे हम लोग आउटकम निकाले और डारेट पीवी और टीएज डियाग्राम से हम फाइंड आउट कर सकते हैं अब देखो और इसमें क्या के कोश्चन बनता है जैसे कोश्चन दिय पूछा है और क्या पूछ सकता है मैक्जिमंउपएंट मैट्सिमम प्रेयशद टेंपरेचर और गिवन कोशन मतलब की पॉइंट नंबर अब देखते हैं पॉइंट नंबर चैसे maximum pressure and temperature क्या होगा साइकल का तो maximum pressure क्या होगा दीस वन maximum pressure क्या हो जागा दीस वन साइकल में देख लिजी आपको सबसे maximum pressure कहा मिलेगा point number three पर maximum temperature की बात करेंगे तो भी क्या मिलेगा point number three तो point number three के लिए हम लोग यह निकाल सकते और question क्या and temperature value पूछा जा सकते हैं और क्या पूछ सकते हैं एक सब्सक्राइब क्या होगा एम सीवी टीफोर माइनास टीवन हो जाएगा ठीक है अगर आपको बोल दिया जाए question यह बोल दिया जाए कि expansion work क्या होगा एक सब्सक्राइब यह निकाल सकते हैं तो आपको question में कुछ भी पूछा जाया कुछ भी पूछा जाया तो आप इस टेंडर जो मैंने fundamental बताया आपको डीजल साह करका वहां से हम लोग find out कर सकते हैं ओके चलो next question देखते हैं झाल